Hello friends, welcome back to the another video. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का जो न्यू वेबसाइट होता है, इसमें अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं किसी भी पोस्ट के लिए और आपको फॉर्म में फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करने में प्रॉब्लम हो रहा है, लाइव जो फोटो होता है अपलोड करना चाहेंगे पर अपलोड नहीं हो रहा है, ऐसे ही सिग्नेचर अपलोड करना चाह रहे हैं पर सिग्नेचर भी आपको अपलोड नहीं हो रहा है, तो कैसे आपको फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना है, कैसे आपको सिग्नेचर का विड्थ, हाइट और साथ में फाइल का जो साइज होता है वो आपको सेट करना है, साथ में आपको फ़ोटोग्राफ कैसे अपलोड करना है, लाइव जो फ़ोटो होता है वो आपको कैसे अपलोड करना है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दिया जाएगा। सिग्नेचर को रिसाइज करके भी दिखाया जाएगा। मतलब इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी देने वाला हूँ फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर से रिलेटेड। तो आपको ये वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं करना है, पूरा लास्ट तक आपको वॉच करना है। इसके बाद ही आपको फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करना है, गलती बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर आप गलती करते हैं तो आपका जो फॉर्म होता है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा, इसीलिए आपको कोई भी गलती नहीं करना है। सबसे पहले आपको इंस्ट्रक्शन को रीड करना है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इंस्ट्रक्शन में बोला गया है कि आपका जो फोटो होता है इसका बैकग्राउंड होता है वो आपका क्लियर होना चाहिए। बैकग्राउंड आपको कुछ भी नहीं लेना है, किसी एक ही कलर में आपको बैकग्राउंड लेना है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो आँख होता है वो आपको कैमरे की ओर होना चाहिए आपका आँख। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो वेब कैमरा होता है इसमें आपको किसी भी प्रकार का जो अदर जो होता है कलर वो आपको नहीं लाना है, एक ही कलर में आपका जो होता है वो आपका फ़ोटो रहना चाहिए। साथ में आपका जो फेस होता है इसमें आपको ना ही मास्क लगाना है, ना ही आपको सर में कैप लगाना है, ना ही आपको आंख में ग्लास लगाना है। आपका जो फ़ोटो होता है वो आपका सिंपल होना चाहिए। कैसे फ़ोटो होगा वो भी मैं आपको बताऊंगा live photo अपलोड करके। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सिग्नेचर का आपको बताया गया है डायमेंशन क्या रहने वाला है। इसका जो विड्थ और हाइट होता है वो आपको यहाँ पे 400 और 200 के बीच में इसका विड्थ और हाइट होना चाहिए। फाइल का जो साइज होता है वो आपका 10 के बी से 20 के बी के बीच में होना चाहिए। ब्लर नहीं रहना चाहिए आपका सिग्नेचर, नहीं तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको फ़ोटो अपलोड करके दिखा रहा हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फ़ोटो होता है, आपका जो क्रोम ब्राउज़र होता है इससे अपलोड नहीं होगा। अगर आपका अपलोड हो रहा है क्रोम ब्राउज़र से तो आपको अपलोड कर लेना है। अगर आपका क्रोम ब्राउज़र से अपलोड नहीं हो रहा है तो मैं एक ब्राउज़र आपको बताने वाला हूँ, उस ब्राउज़र में आपको जाकर लॉगिन करके आपको अपलोड करना है। सिंपल यहाँ पे मैं उस वाले ब्राउज़र को आपको ओपन करके दिखा रहा हूँ, अपलोड करके उसी में मैं आपको बताने वाला हूँ। आगे का जो भी होता है वो मैं आपको उसी वाले ब्राउज़र में आपको बताने वाला हूँ।
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सबसे पहले आपको उस वाले ब्राउज़र को फाइंड करने के लिए आपको आ जाना है प्ले स्टोर में। यहाँ पे आपको फायरफॉक्स क्या करना है, यहाँ पे आपको फाइंड कर लेना है और आपको इस वाले ब्राउज़र को आपको ओपन कर लेना है। सिंपली यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ इस वाले ब्राउज़र को। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने पहले से इस वाले ब्राउज़र को यहाँ पे मैंने इंस्टॉल करके यहाँ पे जो मेरा होता है यहाँ पे लॉगिन कर रखा है। एसएससी का ऑफिशियल जो साइट होता है इसमें मैंने अपना जो आईडी होता है ये लॉगिन कर रखा है ताकि आप लोगों को बताने में जल्द ही हो आसानी हो। तो सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं जो फोटो होता है ये इसको मैं कट कर लेता हूँ और फिर से मैं आप लोगों को अपलोड करके दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे आप फायरफॉक्स ब्राउज़र में आप लॉगिन हो जाते हैं तो आपको फ़ोटो अपलोड सेक्शन में आ जाना है। यहाँ पे मैं टाइम को बर्बाद ना करते हुए डायरेक्टली यहाँ पे मैं photograph and signature upload section में आ चुका हूँ। आने के पश्चात यहाँ पे आप जैसे यहाँ पे कैप्चर live photo में आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपका जो भी फ़ोटो होता है वो आपका यहाँ पे live photo जो होता है वो आप अपलोड कर पाएंगे। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरा जो फ़ोटो होता है वो आ चुका है। यहाँ पे मैं लाइव जो फ़ोटो होता है वो मैं यहाँ पे कैप्चर कर पाऊँगा। क्रोम ब्राउज़र में आप लाइव जो फ़ोटो होता है वो अपलोड करना चाहेंगे तो आपका जो फ़ोटो होता है वो आपका अपलोड नहीं होता है, वहाँ पर एरर शो होता है। तो यहाँ पर आपका कोई भी एरर शो होने वाला नहीं है। यहाँ पर मैं आपको live photo कैप्चर करके दिखाता हूँ आपको कैप्चर कैसे करना है। सबसे पहले देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको क्लियर जो बैकग्राउंड होता है वहाँ पे जाना है जहाँ पे आपका जो बैकग्राउंड होता है किसी एक ही कलर में होना चाहिए। इसके बाद आपको कैप्चर कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे लाइव जो फोटो होता है वो आप कैप्चर कर लेते हैं तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो फोटो होता है इसमें आपका जो फेस होता है वो आपका क्लियरली यहाँ पे विजिबल होना चाहिए, कट नहीं होना चाहिए। मतलब आपका जो फोटो होता है वो आपका कटना नहीं चाहिए चाहिए आपका जो फोटो होता है कुछ इस टाइप से आपका क्लियरली यहाँ पे विजिबल होना चाहिए। इसके बाद आपको सिंपल यहाँ पे सेव में क्लिक कर लेना है। अगर आपका फ़ोटो सही कैप्चर नहीं होता है तो आपका जो यहाँ पे आ, सेव का जो बटन होता है वो आपको देखने को नहीं मिलेगा। अगर आपका फ़ोटो सही कैप्चर हो जाएगा तो आपको सेव का जो बटन होता है वो आपको देखने को मिल जाएगा। कुछ इस टाइप से आप यहाँ पे सेव सेव कर पाएंगे। आपका जो फ़ोटो होता है आप इस प्रकार यहाँ पे सेव कर पाएंगे। आप जैसे आप यहाँ पे फ़ोटो सेव कर लेंगे तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा आपका फ़ोटो। ऐसे ही क्या करना है फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। सिग्नेचर आप पहले से यहाँ पे मैंने अपलोड कर रखा है, देख सकते हैं यहाँ पे। फिर भी मैं आप लोगों को पहले यहाँ पे डायमेंशन जो होता है वो मैं आपको सेट करके फिर से मैं आप लोगों को बता देता हूँ अपलोड करके। अगर आपको फोटोग्राफ और सिग्नेचर में जो होता है वो आपको अपलोड करने में दिक्कत हो रहा होगा तो इसको भी मैं आपको रिसाइज करके फिर से मैं आपको अपलोड करके दिखा रहा हूँ। आपको रिसाइज कैसे करना है ये मैं आपको बताता हूँ सबसे पहले। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको सिग्नेचर को भी रिसाइज करने के लिए एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ने वाला है जो कि आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा। अगर आप लैपटॉप या पीसी से रिसाइज करना चाहते हैं तो आप किसी भी अदर जो एप्लीकेशन होता है उसका यूज़ करके आप रिसाइज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे मोबाइल से आपको रिसाइज करके दिखा रहा हूँ। सिंपली आप फ़ोटो रिसाइजर सर्च कर लेंगे अगर आप मोबाइल से रिसाइज करना चाहते हैं तो। सिंपली इस वाले एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे। मैंने पहले से इसको इंस्टॉल कर रखा है। सिंपली मैं आप इसको ओपन कर लेता हूँ।
अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे इस वाले एप्लीकेशन को आप जैसे ओपन करेंगे तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको सेलेक्ट करना है फ़ोटो या आपका जो भी सिग्नेचर होता है वो आपको सेलेक्ट करना होगा। सेलेक्ट करने के पश्चात आपका जो सिग्नेचर होता है कुछ इस टाइप से आप देख पाएंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मेरा सिग्नेचर होता है बहुत ही पुराना सिग्नेचर है, जिसके कारण यहाँ पे ब्लर आ रहा है। तो आपको करना क्या है, आपका जो सिग्नेचर होता है रिसेंट का जो सिग्नेचर होता है वो आपको कर लेना है और आपको रिसेंट में ही फ़ोटो क्लिक कर लेना है और आपको उसी वाले सिग्नेचर को अपलोड करना है। यहाँ पे मैं डाटा सैंपल के रूप में आपको बता रहा हूँ। आप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका जो सिग्नेचर होता है इसको रिसाइज करने के लिए सिंपली आप यहाँ पे रिसाइज में क्लिक करेंगे, ऊपर के स्क्रॉल कर लेना है कुछ इस टाइप से। यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा रेजोल्यूशन एंड फाइल साइज में आपको कस्टम में क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे सेट करना है इसका विड्थ और हाइट। विड्थ और हाइट सेट करना आपको बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप विड्थ और हाइट सेट नहीं करते हैं तो आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपका पेंसिल के समान एकदम पतला हो जाएगा या बहुत ही ज़्यादा मोटा हो जाएगा, आपका सिग्नेचर सिग्नेचर नहीं लगेगा, कुछ और ही लगेगा। इसीलिए आपको विड्थ और हाइट सेट करना बहुत ही ज़रूरी है। सबसे पहले आपको यहाँ पे 400 लिख लेना है, 400, और आपको इस वाले बॉक्स में 200 लिख लेना है। Then यहाँ पे आपको इस वाले बॉक्स में अनटिक कर लेना है और आपको इस वाले बॉक्स में क्या करना है, 20 के बी में आपको कन्वर्ट कर लेना है या उससे कम भी के बी में आप कन्वर्ट कर सकते हैं। बस ध्यान रहे आपका 10 के बी से कम नहीं होना चाहिए। तो सिंपल यहाँ पे मैं 17 के बी में कन्वर्ट कर लेता हूँ। ओके में क्लिक करेंगे, आपका जो सिग्नेचर होता है वो आपका रिसाइज हो चुका है। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एड वगैरह आता है तो आपको स्किप कर लेना है। तो सिंपली आप इस स्किप कर लेंगे। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पे सेव का बटन देखने को मिल जाएगा, सिंपली आप यहाँ पे सेव कर लेंगे। आपका जो सिग्नेचर होता है वो रिसाइज हो चुका है कुछ इस टाइप से। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे सिग्नेचर रिसाइज किया इसको अपलोड करके आपको दिखा देता हूँ। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं सिग्नेचर अपलोड सेक्शन में आ चुका हूँ, फोटोग्राफ अपलोड सेक्शन में आ चुका हूँ। सबसे पहले यहाँ पे मैं अपलोड सिग्नेचर में क्लिक करूँगा। इसके बाद मैं यहाँ पे फाइल को सेलेक्ट करूँगा, जो भी मैंने यहाँ पे सिग्नेचर रिसाइज किया उस वाले सिग्नेचर को सेलेक्ट करके अपलोड कर दूंगा। जैसे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं सेलेक्ट करके अपलोड करता हूँ तो मेरा सिग्नेचर अपलोडेड का जो सक्सेसफुली का जो मैसेज होता है वो आपको मिल जाता है। तो इस प्रकार यहाँ पे आपको फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करना है। कैसे आपको स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में फोटोग्राफ सिग्नेचर अपलोड करना है वो मैंने आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश किया है इस वीडियो में। अगर आपको जानकारी पसंद आया होगा, वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक सब्सक्राइब शेयर करेंगे ऐसे ही अपडेट पाने के लिए। किसी भी प्रकार का क्वेरी हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं या मुझे इंस्टाग्राम में भी किसी भी प्रकार के हेल्प के लिए मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Take care, bye bye, thank you so much guys video आज तक देखने के लिए।